श्री कृष्णा फ्रेंड्स, आज मैंने लंच के लिए सबसे मतलब जल्दी बनने वाली 10 से 15 मिनट में बनने वाली bhindikisabji बनाई है, जो कि मैंने भिंडी और प्याज को एक साथ ही कट कर लिया था। और अब इसको फ्राई, इसको बनाने के लिए मैंने कढ़ाई में थोड़ा सा तेल लिया, उसमें जीरा डाला और हींग डाली। हींग का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है। तो जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को भी दो तीन मिनट के लिए फ्राई करना है। अगर हरी मिर्च को हम डायरेक्ट तेल में पहले फ्राई करते हैं तो सब्ज़ी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। अब इसमें जो भिंडी और प्याज मैंने एक साथ कट किए थे उसको भी डाल देंगे। अब जब हम भिंडी को जब हम डालते हैं तब हमारी जो फ्लेम है वो थोड़ी मीडियम टू हाई होगी, क्योंकि हाई फ्लेम पे थोड़ी ये चिपचिपी कम बनती है, मतलब एकदम अच्छे से फ्राई हो जाती हैं। अब इसमें चिपचिपापन ज़्यादा ना रहे तो इसके लिए मैंने इसमें एक आधा नींबू का रस डाल देंगे इसके अंदर। मतलब bhindikisabji में कुछ ना कुछ थोड़ा हल्का सा खट्टापन ज़रूरी है, तभी वो एकदम से बिखरी बिखरी बनेगी। तो मैंने इसमें नींबू का रस डाला है। इसकी जगह आप दही भी डाल सकते हैं या मैंगो पाउडर भी डाल सकते हैं, कुछ भी मतलब इसमें एक थोड़ा सा खट्टापन डालने के लिए ज़रूरी है। अब इसको नींबू का रस डालने के बाद इसको अच्छे से एक तरह चला देंगे, मतलब दो तीन मिनट के लिए इसी तरीके से हम चलाएँगे इसमें। अब इसमें हर मसाले भी बहुत कम कम डालने हैं। थोड़ा सा मैंने इसमें धनिया पाउडर डाला है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाला है। अब नमक हम अभी नहीं डालेंगे, बस इसको इन सब दोनों चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब फ्लेम को हम मीडियम फ्लेम पे कर देंगे। मीडियम फ्लेम के बाद इसको अच्छे से ऐसे ही इस तरीके से मिक्स करेंगे और कम से कम इसको ऐसे ही ओपनली दस से पंद्रह मिनट के लिए हम पकाएँगे। और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे जिससे कि हमारी भिंडी नीचे लगे नहीं। तो ये देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं और भिंडी भी हमारी ऑलमोस्ट पक चुकी है। अब हम इस स्टेज पे इसमें नमक डालेंगे। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालना है। लास्ट में भिंडी में अगर नमक डालते हैं तो वो बहुत ही बिखरी बिखरी बनती है। अगर हम पहले से ही भिंडी में नमक डाल देंगे तो वो बहुत चिपचिपी होती है और बैलेंस करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसलिए लास्ट में जब पूरी पक जाए भिंडी तब उसके बाद ही नमक डालना और इसको एक दो मिनट के लिए और अच्छे से पकने देंगे जिससे कि नमक हमारा अच्छे से इसमें सब में फैल जाए। और ये भिंडी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये लंच के लिए बहुत ही अच्छी इजी और रेसिपी है। और अगर आपको इसी तरह की वीडियो चाहिए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा फ्रेंड्स, जय श्री राधे।